लेकिन इससे पहले रुख करेंगे भोपाल का जहां से बड़ी ख़बर सामने आ रही है बड़ी ख़बर आपको बता दें भोपाल से जहां स्वास्त मंत्री के निवास पहुँचे है एनेचम स्वास्त कर्मी राम चौदरी के बंगले के बाहर धरने पर बैठे सम्विदा कर्मी बड़ी ख़बर आपको बता दे भुपाल से जहां एनेचेम करमचारियों का प्रदर्शन लगातार स्वास्त मंत्री के बंगले के बाहर जारी है सम्विदा स्वास्त कर्मी अपनी मांगो को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं धरना इस्तर पर पुलिस बल भी मौजूद है बड़ी ख़बर आपको बोपाल से बता दे जहां एनेचेम स्वास्त कर्मी प्रदर्शन कर रहे हैं स्वास्त मंत्री के निवास NHM सम्विदा स्वास्त करमचारी पहुंचे हैं, जहां वो अपनी मांगो को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समवाद दाता गबर सिंख्ठा गुर जोड़ रहे हैं। विदा हैं तो उनके हिसास से इनके लिए 90% उनके सम कच्छ रखा जाए। पिर मुख मांग इनकी ये है। दूसरी बात कि जो ये मांग कर रहे थे दो हजार अच्छारा में उस वक्त मैं जब इनकी मांग हुई और मांग के दोरां दिनों हैं अंदूलन भी किये। उसके बाद में जब कुछ करमचारी थे तो कुछ करमचारीों को निसकासित कर दिया गया था। हलागी कुछ करमचारीों को बात रहुब आऊंगे बात कर दिया था। लेकिन कुछ करमचारी होए थे। और करमचारियों से ये मामले हटा आए जाएंगे, उन साजे मामले घटा दिया जाए में पर उन्हों कीमांगों को ले एक लगा तारा एक पर ना braucht सामने धनना प्रदर्सन किया था और अपनी मांगों को रख Χाथ है अधिकारी कोई लेकिन इसकी बांगों को नहीं मानगा तो आज इन्होंने ठरणमंतुरी यह आंदोलन कर रहे हैं आज इन्होंने धे assess 심 Nee के बंगलی के भाहर यह ठर फे बैठ गए और अपनी मांगों को ले करके सरकार नहीं हुए या हमें कोई आशवासन नहीं मिला तो आने वाले तल गुद्वार के दिन जी कर्णा करते हैं हैं बिस्तमंति के घर पे जाकर कि अंदूलन करेंगे और उसके बाद में भी इनकी मान अगर पूरी नहीं हुए तो आख तारीक को जीम हाउस का घिराफ करेंगे कुल में लाकर कि ये चरनबद तरीके से अपने अंदूल कर रहे हैं हरताल पर चल रहे हैं जिसके कारण कहीं न कहीं सौास विभाग में भी परेशानिया हो रहे हैं सौास विभाग में जो मरीज हैं उनके लिए दिक्कते आ रही हैं जो सौास समूदा हैं सौास समूदाओं मे सवीच तरीके से काम नहीं हो पा रहा है इनकी हरताल को चल पक और उदा सरकार है कि इनकी मांगे पूरी नहीं हो रही है जिस वक्त में कमलनात सरकार की पिछले 2008 में जब election हुए थे तब कमलनात ने कहा था कि इनकी मांगों को पूरा किया जाएगा लेकिन चुकि करीबन 15 से 18 महीने इनकी सरकार रही और इनकी मांगें पूरी नहीं हुई उसके बाद उसके उसी समय में जो सिवराज जी हैं सिवराज जी ने कहा का कि दरसल में इनकी जो मांगें हैं वो मांगे जायद हैं और इनके साथ में बड़ा अत्याचार किया जा रहा है बड़े परिशान है ये लोग इनकी मांगों को पूरा किया जाना चाहिए और ये सिवराज जी ने कहा लेकिन जब कॉंग्रेस की सरकार गई और सिवराज सरकार आई तो अभी करीबन तीन साल हो च कै रहे हैं कि इनकी मांगह जायज हैं लेकिन जब कमला जी की सरकार की द्यू जायए और, जिसकी सरकार होती है वो चुप्ती साथ लेता है अब कमलाज जी कह रहे हैं आज ही उन्होंने का है सम्विदा स्वास्त करम्चारियों की मांगे जाए जिए उन्हें पूरी की जाएंगी हमारी सरकार आने पर लेकिन अब उनकी मांगे पूरी तो भोपाल से बड़ी ख़बर आख को बता दें जहां स्वास्त मंत्री के निवास अनेचम सम्विदा स्वास्त करमी पहुंचे हैं और अपनी प्रमुख मांगो को लेकर वो बंगले के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं